अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल चाल है आप सबकी? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक, फिट एंड फैट। मैं फिट नहीं होती, मैं फैट होती हूँ। और भाई मेरे व्लॉग्स इतने दिन से नहीं आए, काफ़ी कुछ मेरी मसरूफियात थी और जो है इस वक्त जो है टाइम हो रहा है 1 बज गया है। हमने अपने व्लॉग का आज स्टार्ट किया है। हबीबा जो है अभी स्कूल से आई है। सलाम सलाम करते हैं हबीबा।
हेलो, कैसे हो आप सब लोग?
और ये आ गई।
हेलो गाइस, कैसे हम?
आप तो ठीक हो, पूछो आप सब कैसे हो, बोलो अभियान कैसे हो आप? हाँ हेलो। चले जी अपनी रूटीन का करते हैं आगाज़। इस वक्त घर का मेरा इतना बुरा हाल है और ये इस वक्त जो है मेरे घर का हाल बहुत बुरा हो रहा है। <coughs> काम काफ़ी सारा जमा हुआ है, किचन में बर्तन धोने हैं, घर समेटना है, डस्टिंग करनी है, झाड़ू पोछा करना है। क्योंकि कल जो है, कल संडे था और हमारी कल काफ़ी मसरूफियात इस वजह से थी। कल घर को मैंने बिल्कुल भी टाइम नहीं दिया। हमें 2 जगह जाना था, एक जगह था वो बहुत ज़रूरी काम था, वहाँ हम लोग निकले थे। फिर वहाँ से हम घर आए और मेरी <clears throat> cousin sister थी, उसकी वेडिंग डेट फिक्स थी, तो फिर हमें वहाँ जाना था और वहाँ का जो है मैंने व्लॉग वगैरह इसलिए शूट नहीं किया। अच्छा, मैं आपको एक बात अपनी व्लॉग्स में देखने वालों को एक बात क्लियर करना चाहती हूँ। एक मिनट मैं फ़ैन ऑफ कर दूँ ताकि मेरी आवाज़ बिल्कुल ठीक ठाक लोगों के कानों में और दिमाग में पहुँचे कि अगर मेरी ज़ात से किसी को भी अगर ये गलत फहमी या मैं कहती हूँ खुश फहमी हो कि हमारे <clears throat> कल मेरी कज़न की डेट फिक्स थी, सबको मालूम था कि मैं एक Vlogger हूँ, मैं व्लॉग्स बनाती हूँ, मेरे हाथ में मेरा मोबाइल है, जाहिर सी बात है मोबाइल मेरा सबसे बड़ा इस वक्त हथियार है। और अगर किसी को भी मैंने इसलिए व्लॉग नहीं बनाया कि कल को कोई ये उठ के एतराज़ ना कर दे, हमारे काले पाँव आ गए, हमारे काले हाथ आ गए, हमारे बाल आ गए, हमें तो अनम ने कैप्चर कर लिया, अपनी व्लॉग में अनम ने ले लिया। Let me clear one thing, मेरे मोबाइल में कचरा जमा करने का बिल्कुल भी स्पेस नहीं है। मेरे लिए कोई भी इतना इम्पोर्टेंट नहीं है कि मेरा मोबाइल उसको कैप्चर करने की ज़हमत करेगा। सेकंड बात, <clears throat> अगर मैं किसी का व्लॉग बनाती भी हूँ, किसी के भी बाप में इतनी हिम्मत नहीं है कि कोई मुझे रोक सके, मगर मुझे ये बात खुद पसंद नहीं है। मैं लास्ट टाइम भी एक इवेंट पे गई, मैंने व्लॉग नहीं बनाया। हर किसी की अपनी एक प्राइवेसी होती है, लड़कियाँ होती हैं, औरतें होती हैं, लोगों को नहीं पसंद होता कि हमारा व्लॉग होगा। और क्योंकि अपने ख़ानदान में उठी हुई एक पहली फर्स्ट मैं ही हूँ जो एक Vlogger उठी हूँ जिसके हाथ में मोबाइल होता है, वो हर चीज़ है। मेरा ये फैमिली व्लॉग फैमिली कंटेंट है, वो मेरी फैमिली की हद तक है और मेरी फैमिली 5 बंदों पे मुश्तमिल है।
उसके अंदर ना तो मेरे इन लॉज में से मेरी कोई फैमिली से रिलेट करता है और ना ही मेरे मैके से कोई फैमिली से रिलेट करता है। मैं किसी को भी इतना स्पेस देना अब अपनी ज़िंदगी में पसंद नहीं करती, ना ही अपने इन लॉज को और ना ही अपने मैके वालों को कि वो मेरी फैमिली में आके किसी किस्म का भी रिलेट करे। मेरी फैमिली सिर्फ 5 बंदों पे मुश्तमिल है, मेरे हस्बैंड, मैं और मेरे 3 बच्चे। इसके अलावा किसी की भी मेरी फैमिली में गुंजाइश नहीं है। अगर कोई ये सोचे कि हम भाई आगे जाके कोई ये बोले कि भाई हमारे, मैं तो साफ सी बात है, मैं किसी को भी अपनी लाइफ में इतनी इंपॉर्टेंस नहीं देती कि अगर आप ये सोचो कि हाँ मैं आपको कैप्चर करूँगी या आपका पूरा वेडिंग ट्यूटोरियल बना के अपने व्लॉग्स में डालूँगी, ये जो आपके दिमागों के अंदर अगर खुशफहमी है या आने वाली है तो प्लीज़ इसको अपने दिमाग से निगलेक्ट करें, क्योंकि मुझे कचरा जमा करने का बिल्कुल भी शौक़ नहीं है, मेरे मोबाइल में कचरा जमा करने का बिल्कुल भी स्पेस नहीं है। तो ये मैंने आपको अभी शुरू में स्टार्ट में ही बता दिया। मेरी मर्ज़ी होगी तो मैं करूँगी, मुझे कोई रोक भी नहीं सकता। मैं अगर करने पे आऊँगी मुझे कोई रोक नहीं, किसी के अंदर हिम्मत भी नहीं है, लेकिन ये चीज़ मुझे भी नहीं पसंद। और ये बात मैं आप सब देखने वालों को भी बता दूँ उस वक्त कि अगर आप चाहते हो ना कि आपकी अपनी प्राइवेसी स्पॉइल ना हो तो मेहरबानी करके दूसरों की प्राइवेसीज का भी ख्याल किया करें कि दूसरों के घर के मामलात में दखल अंदाजी करना, अपनी नाक अड़ाना, अपनी टांग अड़ाना, वो भी अच्छी बात नहीं होती है, वो भी सामने वालों को ना अच्छा नहीं लगता। फिर इस तरह होता तो कुछ नहीं है, इस तरह मेरे घर का माहौल ख़राब हो जाता है, <clears throat> मेरे रिलेशन ख़राब। मेरा रिलेशन जब भी कभी हम मियाँ बीवी का ख़राब हुआ है, ये लड़ाई झगड़ा कुछ भी हुआ है, वो किसी दूसरे तीसरे बंदे की टांग अड़ाने की वजह से हुआ है, चाहे वो हमने खुद टांग अड़वाई हो, चाहे सामने वाले ने खुद ज़बरदस्ती टांग अड़ाई हो। और जिसने भी, ये तो इतिहास लिखा जाएगा कि जिसने भी हमारे बीच में टांग अड़ाई है, एंड में उसी का मुंह काला हुआ है। चले जी, आज के लिए इतना भाषण बहुत था। और ये मैं बता दूं, मैंने ये हबीबा के स्कूल के जाने के बाद जो है मैंने बड़ा बहुत दिनों से दिल करा था मेरा मेहंदी लगाने का, और पता नहीं कितनी पुरानी मेरे पास मेहंदी पड़ी हुई थी, 6-7 महीने पुरानी ही होगी शायद ये मेहंदी पड़ी हुई, तो वो बची हुई मैंने इस तरह से लगा ली। और ये मैंने नेल्स लगाए यार, ये मैंने 50 रुपए के नेल्स खरीदे थे। <laughs> मुझे नेल्स बहुत पसंद है, बड़े नेल्स। अब मैं क्या करूं, मेरे नाखून बड़े नहीं होते हैं, और अगर बड़े किस्मत से हो भी जाएं तो वो काम में, बर्तन धोने में, कपड़े धोने में मेरे सारे नेल्स टूट जाते हैं। मेरे नेल्स बहुत ज़्यादा सॉफ्ट, बहुत सॉफ्ट हैं, वो टूट जाते हैं, इसीलिए जो है ना ये मैंने नेल्स अपने लगाए। मैं कल से इतनी खुश हूँ, अल्लाह, ये मैंने नेल्स रात को लगाए थे यार। ये कल हम रात को काफ़ी लेट आए थे, इसलिए मैंने कोई काम वगैरह नहीं किया, किचन वगैरह भी बिल्कुल नहीं समेटा, बस हम लोगों ने कपड़े चेंज किए और हम बिस्तर में टुन हो गए। आप कुछ कहना चाहेंगी हबीबा?
नहीं।
कल आपको मज़ा आया?
हाँ,
आपके कितने सारे फ्रेंड्स थे,
फ्रेंड्स नहीं थे, कज़न थे।
कज़न थे?
हाँ।
1 2 3 4 5 6।
और आपको मज़ा आया? आपको सब लोग क्या बुलाते हैं? हेलो गाइस क्या बोलते हैं आपको?
मम्मा मम्मा Hello guys.
Hello guys, hello guys. चले जी, अब जो है 1:15 हो चुका है और जो है अब मैं बच्चों को ना खाना वाना खिलाऊं। ये बच्चों को मैं थोड़ी देर के लिए सुला दूंगी और सुलाने के बाद जो है फिर मैं अपने घर का काम करूंगी। और ये अभियान साहब क्या कर रहे हैं? ओ अभियान, ये देखें भाई, ये देखें, उठो यहाँ से तुम, चलो उठो, शाबाश। ये क्या किया है तुमने सारा? इस टाइम में मैंने सारे घर का काम कर लिया था। अभी मेरे हस्बैंड गोलगप्पे लेकर आए, तो जो है मैं बच्चों को गोलगप्पे दे रही हूँ और ख़ुद भी खा रही हूँ।
तेरी कौन सी? आलू चॉप। तेरा भी आलू चॉप।
आपने खाने हो तो आप भी आ जाइएगा।
प्लेट छोटी है, एक प्लेट और लाओ।
बाकी इसमें निकालो ना बच्चों की प्लेट में, नहीं बच्चों की बनाऊंगी ना ये प्लेट
नहीं ना, वो अलग भाई, वो अलग बनाओगी ना, पहले बड़ी प्लेट लाके चने वने तो खोलोगी ना।
अभी। हाँ
हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग?
चलें जी, अभी मैं गोलगप्पे बनाऊँ, बच्चों की प्लेट्स बनाती हूँ।
मम्मा मैं भी बनाती हूँ, मैं भी बनाती हूँ।
मम्मा मैंने पहले तो खोल दिया।
लो भाई तो टूट गया।
लो बाबा मैंने बना दिया। ला चना दो। अस्सलाम वालेकुम। आप भी खा ले। ये भी खा ले आप लोग इमली, और ये गोलगप्पा भी खा ले। अरे भी खा ले।
मम्मा कैसा है? नहीं, बहुत मिर्चें, बहुत मिर्चें हैं। आपने खाना है? नहीं, मैं किसी को भी नहीं दूंगी, सॉरी।
मम्मा दो तो सारी प्यारी।
इस टाइम पे मैं खाना पकाने की तैयारी कर रही हूँ। प्याज मैंने ब्राउन कर लिए हैं। कैमरा ब्लर हो रहा है। इसमें मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है और कड़ी पत्ता मैंने डाला है इसके अंदर। अभी अदरक लहसुन डाला ना, जोश कम हो गया, ये देखें। इसके बाद जो है इसकी मैंने ये चिकन धो के रखी है। इसके अंदर मैंने पिसी हुई हरी मिर्चें और जो है एक पैकेट जो है मैंने छोटा वाला शान का बिरयानी मसाला डाला है और इसके अंदर मैंने दही डाली है और चिकन नहीं है। और हाँ, इसमें मैंने नमक तो डालना मैं भूल ही गई। इसमें जो है मैं 2 और ये 2.5 चम्मच नमक डाला है मैंने। इसके बाद ये सारा सामान मैं इसमें डाल दूँगी और इसकी अच्छे तरीके से मैं भुनाई कर लूँगी। इसके अलावा जो है चावल मैंने यहाँ पर भिगो के रख दिए हैं। ये चावल, ये सब पानी ये निकाल के ना, चावल मुझे भिगोए हुए इस वक्त 5 मिनट हुए हैं। किचन देखिए मेरा कितना नीट एंड क्लीन है। थोड़ा सा जो है ना इसमें मैं जोश आने दूँ। जोश आने के बाद इसकी अच्छी तरह मैं भुनाई करूँगी। इसके बाद जो है मैं इसके अंदर आलू काट के डालूँगी। चलें थोड़ा इसको नहीं दें। इसके बाद जो है मैं यहाँ से आलू निकालूँ। आलू 4 ही बची हैं, ये रहा आलू।
इसके अलावा थोड़ा सा मैं इसको ये धो लेती हूँ, ये भी धुल गया हाथ के हाथ, मिट्टी वाला हो रहा था। इसको अच्छी तरीके से मैं इसको साफ़ सुथरा भी कर लूँगी। चलिए साफ़ सुथरा हो गया। अब यहाँ पे सारा नीचे वाइपर लग जाएगा। मैंने इसके अंदर जो है आलू डालकर पहले इसकी अच्छी तरीके से भुनाई कर ली। देखिए भुनाई करने के बाद इसका तेल और मसाला अरोमा देखें किस तरीके से आया ऊपर। अब ये अच्छी तरह जब इसके अंदर उबाल आ जाएगा, फिर जो ये मैंने चावल पानी में जो है रखे थे डालकर, पानी मैंने इसका निकाल दिए, थोड़ा सा है और भी पानी इसके अंदर, इसका पानी निकाल के ना अब जो है ये पानी में इसके अंदर डालकर अच्छे तरीके से थोड़ी देर के लिए ना इसको ढक देते हैं ताकि इसमें भाप जमा हो जाए, चिकन जो है ना वो अच्छी तरीके से गल जाए। इतनी शदीद गर्मी होने के बावजूद भी आप यकीन माने हमारे गैस का कहीं दूर दूर तक नहीं आता पता। आजा बहन, ओ बहन, आजा बहन। कि देखिए मेरे किचन का लुक, किचन देखें मेरा, मुझे मेरा किचन बहुत प्यारा लगता है। अच्छा, मैंने आपको बताया था ना कि मुझे मिट्टी के बर्तन बहुत ज़्यादा पसंद है। इंशाअल्लाह ताला मैं एक मिट्टी का जो है ना बड़ा खूबसूरत सा डिनर सेट लेकर आऊँगी पूरा। ये मेरा मिट्टी का कूलर है, ये मेरी सास ने बनाया है, ये मैंने आपको दिखाया था। इसके अलावा जो मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखें, ये मेरे किचन में ऊपर मैंने ये मिट्टी के बर्तन भी रखे हैं, यहाँ पर भी है और ये यहाँ पे भी रखे हैं मैंने। ये तो दो रह गए, ये पूरा सेट था। और ये वाले जो प्याले हैं, ये प्याले डिज़ाइन देख के आप समझ जाए कि ये कितने पुराने हैं। ये मेरी नानी के प्याले हैं, मेरी नानी के। अल्लाह मेरी नानी की मग़फ़िरत फ़रमाए, उन्हें जज़ाए खैर अता फ़रमाए। My home sweet home, welcome my home sweet home. ये पानी सारा उबल चुका है, अब इसके अंदर जो है ये सारे चावल चले जाएंगे। ये देखें, पानी ना हमेशा चावलों में कम रखें, कम होगा तो पानी ज़्यादा हो जाएगा। अगर ज़्यादा पानी हो गया वो कम नहीं हो सकता, चावल सारे ख़राब हो जाएंगे। ये बहुत ही लेटेस्ट टिप है Anum Asad की, बहुत ही लेटेस्ट टिप। <laughs> साडे नाल रहोगे तो ऐश करोगे, जिंदगी के सारे मज़े कैश करोगे साडे नाल। Oh wow Anam, your voice is so so nice. देखिए मैंने इसमें सारे चावल डाल दिए। ये देखिए
कैसे हैं?
Abyaan आगे आ जाओ, आप आगे आ जाओ।
हेलो गाइस, कैसे हैं आप? आपकी गेम बढ़ी है, आपकी ये साइकिल बेटा है,
Wow what a cycle. Abyaan आप क्या कर रहे हो?
देखो खाना बनाया, देखो मेरा।
साइकिल चला रहे हो? इस टाइम पे हमारा खाना अभी रेडी हो रहा है। मैंने चावल दम पे रख दिए, लाइटें वगैरह मैंने बंद कर दी। अभी हाँ आपने हेलो गाइस नहीं किया?
Hello guys, hello guys,
Hello guys. ये आपने अपनी आईज पे क्या लगाया है? आईज बंद करो। ओ my God, बंद करो। लाइनर लगाया आपने? ओए होए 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 होए, ये देखें ज़रा इस राइडर को देखें, बाइक राइडर को। वाओ, ये देखिए मेरे चावल बिल्कुल तैयार हैं। देखिए कैसे खिला खिला चावल बना हुआ है और मैं चख के देखें बहुत टेस्टी बने। देखिए मैं आपको रोशनी में दिखाती हूँ। देखिए चलो अब मैं लेके जाऊंगी, आप सब लोग खाना खाएंगे। चले पहले मैं ट्रे ले जाऊं कमरे में।
मैं दस्तरखान पे अब खाना लगाऊंगी। चलिए जी, देखिए आज ही मैंने शीशा साफ़ किया था, शीशे का हाल देखें। और यहाँ करती हूँ मैं अपने व्लॉग का एंड। बहुत हाल बुरा हो गया, थक गई मैं सफाइयाँ वगैरह करके। और यहाँ करती हूँ मैं अपने व्लॉग का एंड। उम्मीद करती हूँ आपको आज का मेरा व्लॉग पसंद आया होगा। Umme Habiba आप नीचे उतरो, उतरो नीचे।
हाँ।
उम्मीद करती हूँ आपको आज का मेरा व्लॉग पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा व्लॉग पसंद आए तो काइंडली प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और कमेंट अच्छे अच्छे कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ में मेरे चैनल को शेयर कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में आप लोगों के साथ। अल्लाह हाफिज़।